नमस्कार बच्चों, तो चलिए आज शुरू करते हैं, आज ख़त्म करने की कोशिश करेंगे पूरा, ठीक है, क्योंकि अब काफ़ी टाइम हो गया है और मैं चाहता हूं कि इसी मंथ में मैं आपको सेकंड चैप्टर भी शुरू करा के ख़त्म करा दूं। और सेकंड चैप्टर तो काफ़ी छोटा सा है और मैं मान के चलता हूं कि वो काफ़ी मतलब तीन से चार क्लासेस में ख़त्म हो जाएगा और फिर इसी मंथ में पूरी कोशिश रहेगी कि मैं फिफ्थ चैप्टर भी शुरू कराऊँ, ठीक है। फिलहाल चलिए शुरू करते हैं कि हाँ जी, ये हमारे पास एक डिटर्मिनेंट का क्वेश्चन दिया हुआ है और कह रहा है कि इसको इंडिपेंडेंट ऑफ थीटा करो, मतलब थीटा से इंडिपेंडेंट करो, मतलब इसको सॉल्व करना है ऐसे कि लास्ट में थीटा वाला कोई भी टर्म बचे ना। तो बस ठीक है, डिटर्मिनेंट निकाल दो इसका, सिंपल सा दिख रहा है। हाँ जी, x first row first column minus x one one x minus का sine theta first row second column minus का sine theta one cos theta x, ठीक है, प्लस कॉस थीटा, तो भाई माइनस का sine theta minus x cos theta one, ठीक है। अच्छा ये आ गया एक्स, इससे करेंगे माइनस का x square minus one minus sine theta minus का x sine theta plus cos, sorry minus cos theta, ठीक है, प्लस कॉस थीटा, और ये माइनस का sine theta minus minus plus x cos theta, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, तो ये आएगा माइनस का एक्स क्यूब माइनस का एक्स, ठीक है, ये minus minus plus x sine theta cos theta, sorry sine square theta, ये minus minus plus sine theta cos theta, ठीक है। फिर अंदर मल्टीप्लाई करो इसे, माइनस का साइन थीटा कॉस थीटा और फिर इसको अंदर करो एक्स कॉस स्क्वायर थीटा। हाँ जी, ये प्लस का है, ये माइनस का है, कट गया, ये बचा माइनस का एक्स क्यूब माइनस का x plus x sine square theta x cos square theta, x common आ जाएगा, sine square theta plus cos square theta, तो क्या बन गया माइनस का एक्स क्यूब माइनस का साइन थीटा एक्स, इस पूरे की वैल्यू वन बन गई, तो माइनस का एक्स क्यूब माइनस का एक्स प्लस का एक्स कैंसिल आउट, माइनस का एक्स क्यूब, आंसर आ गया। तो लो जी, इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स हो गया, हो गया कि नहीं independent of x, sorry independent of theta, क्यों? क्योंकि अब सॉल्व करने के बाद कोई भी थीटा वाली टर्म नहीं बची, तो हमें बस डिटर्मिनेंट निकालना था बच्चों। चलो फटाफट नोट करो इसे, नोट करो, इसके बाद करते हैं क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर करते हैं सेकंड। अरे ये तो नकली सा क्वेश्चन है यार, चलो करते हैं फिर, अब करना है तो करना ही पड़ेगा। नोट कर लिया, ये कर लिया नोट, चलो हाँ तो हाथ नोट करते चलो, ठीक है, बीच में कोशिश करूंगा और बीच में कोशिश रहेगी कि आप लोगों को और इलेवेंथ वालों को मैं हाँ तो हाँ संडे की भी क्लास दे दूं, ठीक है। संडे को क्लास देना थोड़ा अर्जेंट हो रहा है, तुम्हारा कोर्स रह रहा है काफी। चलो मिसलेनियस का सेकंड क्वेश्चन, तो ये है ए ए स्क्वायर बी सी, ये है B B square A C, ठीक है, और ये है C C square A B. और प्रूफ करना है one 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 A square B square C square A cube B cube C cube. अरे नकली क्वेश्चन है ये तो, ठीक है, कुछ नहीं करना यार, लेफ्ट हैंड साइड उठाओ। एक बात बताओ, मुझे कहां तक पहुंचना है? A cube B cube C cube, यानी अगर इसको ए से, इसको बी से, इसको सी से मल्टीप्लाई करूं, A cube B cube C cube हो जाएगा। और कहां तक पहुंचना है? A square B square C square, यानी अगर इसको ए से, इसको बी से, इसको सी से कर दूं, A square B square C square, तो बस बात खत्म। ऑपरेशन डायरेक्ट करो ना यार, कि क्या करोगे, आर वन में ऑपरेशन करो ए से मल्टीप्लाई करके, और are to में ऑपरेशन करो बी से मल्टीप्लाई करके, और आर थ्री में ऑपरेशन करो सी से मल्टीप्लाई करके। तो करो आर वन को पूरे ए से, तो A square A cube A B C, इससे करो तो भाई B square B cube A B C, फिर इससे करो हाँ भाई C square C cube A B C, यही बना। हाँ भाई A B C A B C taking common from C three, A B C को सी थ्री से कॉमन निकाल लेंगे। अरे बोलो सही बात है, निकाल लिया कॉमन, वन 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 हो गया। अच्छा अब क्या करना है, अब भाई आपको पता है कि जब भी किसी दो रो या जब भी किसी दो कॉलम को आपस में इंटरचेंज करते हैं तो उनके साइन अपोजिट होना शुरू हो जाते हैं, हाँ कि ना, जल्दी बोलो। पता है ना, उनके डिटर्मिनेंट की वैल्यू पे साइन माइनस का लग जाता है, ये याद बताया था मैंने। चलो तो जब आप लोग देखो अब क्या करो, सबसे पहले आप ना C2 को इंटरचेंज करो किसके साथ, C3 के साथ, तो बनेगा ए बी सी, क्या बनेगा ए बी सी, ये बनेगा देखो क्या, ओ सॉरी एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, सॉरी, जब अपनी तरफ से मल्टीप्लाई करेंगे तो अपनी तरफ से डिवाइड भी तो करेंगे, सॉरी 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 सॉरी, यहाँ पे डिवाइड भी तो करेंगे, तो ए बी सी से ए बी सी कट जाएगा, ठीक है। अच्छा सी टू को सी थ्री से एक्सचेंज करो तो A square B square C square, interchange करेंगे तो one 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 A cube B cube C cube, बाहर क्या लगेगा माइनस, क्यों क्यों लगेगा माइनस, क्योंकि हमने किसी भी दो कॉलम को आपस में इंटरचेंज किया है। अच्छा अब इंटरचेंज कर दो C1 को किसके साथ, C2 के साथ, तो बस बात खत्म। पहले क्या लगा हुआ है माइनस, और अब दोबारा भी माइनस लगेगा, क्यों लगेगा, क्योंकि अब हम इसको भी इंटरचेंज करेंगे तो भाई माइनस लगेगा कि नहीं लगेगा, जल्दी बोलो।
और माइनस माइनस तो क्या होता है, प्लस होता है। लो जी आंसर आ गया। यही प्रूफ करना था कि नहीं करना था? तो ये क्वेश्चन देने का बस यही मकसद था इनका, मिसलेनियस वाले क्वेश्चन का, कि आपको ये बात ध्यान में रहे कि जब भी किसी दो रो या जब भी किसी दो कॉलम को इंटरचेंज किया जाता है तो उसकी जगह पर माइनस आता है। ठीक है, वीडियो पॉज करो। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्ड। अब हम क्या करेंगे, क्वेश्चन नंबर थर्ड करेंगे। ठीक है भाई, चलिए थर्ड करते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड। वैसे यार थर्ड कर सकते हो आप खुद ही, चलो मैं करा देता हूँ। हम्म, क्या है क्वेश्चन दिखाओ जरा। क्वेश्चन नंबर थर्ड मिसलेनियस का, cos alpha cos beta, cos alpha sine beta minus sine alpha minus sine beta cos beta zero sine alpha cos beta sine alpha sine beta cos alpha. ठीक है यार, क्या करना है, इवेलुएट। इवेलुएट का मतलब डिटर्मिनेंट निकालना है, निकालो डिटर्मिनेंट। हाँ भाई, first row first column, cos alpha cos beta, ये भी गया ये भी गया, बचा क्या, cos beta sine alpha sine beta zero cos alpha. ठीक है, माइनस का कॉस अल्फा साइन बीटा। हाँ जी, ये भी गया तो बचेगा sine beta sine alpha cos beta hmm zero cos alpha, ये माइनस का sine alpha cos beta sine alpha cos beta sine alpha sine beta. ठीक है, चलो शुरू करते हैं। अब तो पता ही है कहानी कहां तक दौड़ेगी। हाँ जी, इसको करेंगे cos beta cos alpha minus sine alpha sine beta, सही बात है, minus cos alpha sine beta, इसको इससे करेंगे माइनस का साइन बीटा कॉस अल्फा, और इसको इससे करेंगे तो जीरो, खत्म कहानी। ठीक है, जीरो खत्म कहानी होगी। चलो अब इसकी बारी, हाँ भाई इसको इससे करो क्या बनेगा, माइनस का साइन अल्फा और ये बनेगा साइन स्क्वायर बीटा, और इसको इससे करेंगे तो बचेगा माइनस का साइन अल्फा और ये कॉस स्क्वायर बीटा, यही बनेगा ना। चलो हाँ भाई कॉस अल्फा कॉस बीटा, अरे भाई एक बात बताओ, कॉस बीटा कॉस अल्फा, ठीक है, साइन अल्फा साइन बीटा, अगर मैं अल्फा वाले को आगे लिख दूं और बीटा वाले को पीछे लिख दूं कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, सही बात है। अच्छा तो अब एक बात बताओ जल्दी से, तो भाई cos A cos B minus sine A sine B किसका फॉर्मूला होता है, कॉस ए प्लस बी का, हाँ कि ना, जल्दी बोलो, कॉस ए प्लस बी का होता है कि नहीं होता है, बिल्कुल होता है, ठीक है। माइनस, अब अंदर मल्टीप्लाई करो, माइनस माइनस प्लस, तो क्या बन जाएगा, sine beta sine beta sine square beta, cos alpha cos alpha cos square alpha, यही होगा ना। चलो तो जीरो से तो खत्म होगी बात, माइनस से इसको करो, माइनस से इसको करोगे plus sine square beta sorry alpha और ये साइन स्क्वायर बीटा, ठीक है, और वो minus minus plus sine square alpha और कॉस स्क्वायर बीटा, यही बना, अरे यही बना ना, ठीक है। तो अब देखो अब क्या करेंगे, ये आ गया cos alpha cos beta cos alpha plus beta, ठीक है। अच्छा अब देखो इन दोनों में <coughs> सॉरी सॉरी बच्चों, सॉरी सॉरी, हाँ अब क्या करना है, हाँ जी, sine square beta sine square beta cos square alpha, इन दोनों में देखो, इन दोनों में साइन स्क्वायर अल्फा कॉमन आ रहा है, अंदर बचेगा sine square beta plus cos square beta, तो बच्चों इतना हिस्सा तो वन बन जाएगा ना, इतना हिस्सा तो क्या बन जाएगा, वन बन जाएगा। एक मिनट एक मिनट एक मिनट, कुछ गड़बड़ हुई है, कुछ गड़बड़ हुई है, ठीक है, हम्म बच्चों एक गड़बड़ हुई है, क्या गड़बड़ हुई है देखो जरा भाई, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये तो पूरा जीरो हो जाएगा ना यार, ये तो पूरा जीरो हो जाना चाहिए था, ठीक है। चलो ये गड़बड़ हुई थी भाई इसमें, ठीक है। अब इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे तो क्या बन जाएगा, कॉस स्क्वायर अल्फा और कॉस स्क्वायर बीटा, ये बनेगा ये, ठीक है। यहाँ पे भी सही कर लो, cos square alpha cos square beta, ये बनेगा, ठीक है। अब देखो अब ऐसा हो जाएगा तो क्या बन जाएगा इसमें, फटाफट देखना, तो देखो cos square alpha cos square alpha, इन दोनों में से भी कॉमन आएगा कि नहीं आएगा, निकाल लो कॉस स्क्वायर अल्फा, अंदर क्या बचा, अंदर क्या बचा, या हम इधर ही कर देते हैं इसको, इतना लंबा क्यों करेंगे, cos square alpha cos square alpha common आ गया, हाँ जी, अंदर क्या बचा, cos square beta plus sine square beta, ठीक है। तो देखो ये हिस्सा भी वन, ये हिस्सा भी वन, तो क्या बनेगा, cos square alpha plus sine square alpha. हाँ जी, sine square alpha plus cos square alpha, ये भी क्या होता है, वन। तो आंसर क्या आया, वन। तो इस तरीके से करना है। गलती बस यही हुई थी कि इसको मल्टीप्लाई करके यहाँ जीरो लिखना था, ठीक है। बाकी ये सारी मल्टीप्लाई हो गई, ये सारा मल्टीप्लाई हो गया, ये सारा मल्टीप्लाई हो गया। इन दोनों में साइन स्क्वायर अल्फा कॉमन लिया, बचा ये। इन दोनों में से कॉस स्क्वायर अल्फा कॉमन लिया, बचा ये। ये भी वन होता है, ये भी वन होता है, बच गया ये। इसकी वैल्यू भी क्या होती है, वन। बात खत्म। फटाफट नोट करो, वीडियो पॉज करके, वीडियो पॉज करके नोट करो जल्दी फटाफट। इसके बाद हम करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ। फोर्थ में तो भाई कुछ कराने की जरूरत ही नहीं है यार, इसमें तो क्या करना आप R one plus R two plus R three करके कर लेना, हो जाएगा, हो जाएगा ये आपसे। फिफ्थ भी हो गया होगा आपसे, सिक्स्थ करा देता हूँ, सिक्स्थ करा देता हूँ, है ना। चलिए जल्दी नोट कीजिए, सिक्स्थ कराता हूँ फिर मैं आपको। चलिए बच्चों, तो क्वेश्चन नंबर सिक्स होने जा रहा है, मिसलेनियस का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में आया हुआ है और बहुत ही ज्यादा अच्छा क्वेश्चन है। तो हाँ जी, हमें four A square B square C square चाहिए और इस टाइप का हमने क्वेश्चन किया भी है, बड़ा इंटरेस्टिंग चैप्टर है, ठीक है, और क्वेश्चन भी बहुत अच्छा है। देखो फटाफट कैसे। हाँ जी, अगर मैं बात करूं कि भाई मैं अगर वापस वही वाली बात ए से मल्टीप्लाई, बी से मल्टीप्लाई, सी से मल्टीप्लाई, तो भाई एक स्टेप मेरा आगे बढ़ जाएगा, लेकिन मुझे ना स्टेप बढ़ाने नहीं है, स्टेप घटाने हैं, ताकि भाई मैं किसी भी प्रकार से अपने आप को मतलब क्या करूं, कम से कम टाइम में सॉल्व कर सकूं। तो बच्चों एक बात बताओ, क्लियरली मुझे दिख रहा है कि ए ए ए सी वन से कॉमन, बी सी टू से कॉमन, सी सी थ्री से कॉमन, हाँ कि ना? तो बस बात खत्म। Left hand side taking common, taking common A B and C from C one C two and C three, निकालो कॉमन ए बी सी, ठीक है भाई। तो ये बचेगा ए, ये बचेगा वन, ए सॉरी ये बचेगा ए प्लस बी, ये बचेगा बी, ठीक है। ये क्या बचेगा, यहां से बी कॉमन लिया तो बचेगा C B B plus C, ये क्या बचेगा ए प्लस सी, ये बचेगा ए, ये बचेगा सी। सही बात है, देखो कॉमन निकाल लिया, थोड़ा छोटा हुआ। अच्छा, अब यहां पर ना हम एक ऑपरेशन करेंगे। क्या ऑपरेशन करेंगे भाई, देखो ए बी सी मिल गया है, ए बी सी मिल गया है। अब मैं चाहता हूं कि फटाफट यहां ना ये सब कुछ छोटा होना शुरू हो जाए। क्या होना शुरू हो जाए, छोटा होना शुरू हो जाए। तो लो जी छोटा करते हैं, पहले मैं इसको छोटा करता हूं, इनको छोटा करता हूं पहले। तो मैं एक काम करूंगा, are to के अंदर ऑपरेशन करता हूं, R two minus R one, ये छोटा हो जाएगा, और आर थ्री के अंदर ऑपरेशन करता हूं, R three minus R one, ठीक है, करके देखते हैं।
ए बी सी, अच्छा ये हो गया अपना ए, ये हो गया अपना सी, ये हो गया अपना ए प्लस सी, कोई फर्क नहीं पड़ना। लेकिन R two plus R one, A plus B में से ए जाएगा बचेगा क्या बी, बी में से सी जाएगा क्या बचेगा बी माइनस सी, ए में से ए माइ, हाँ भाई ए में से ए प्लस सी जाएगा तो ये तो कट गया, माइनस का सी बचेगा, क्या बचेगा माइनस का सी, ठीक है। फिर R three minus R one, B में से ए जाएगा बी माइनस ए, ठीक है, बी प्लस सी में से जाएगा तो ये बचेगा बी, सी में से जाएगा तो बचेगा माइनस का ए। हम तो चाहते थे कि भाई आसान हो जाए, ये तो और टफ सा हो गया। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, हम एक काम करते हैं भाई, मैं इसको पहले छोटा कर लेता हूं। कैसे करूंगा छोटा, देखो ये माइनस का सी है प्लस का सी है, तो फटाफट देखो, अरे दिमाग ना अपने आप चलता जाएगा, जब आप देखोगे ना अपने आप चलता जाएगा। ए बी सी, हाँ भाई R two plus R one करना ना, A C A plus C, A plus C, हाँ जी R two plus R one, B plus A तो क्या बन जाएगा ए प्लस बी, इसको इससे प्लस करोगे सी से सी कट जाएगा बचेगा बी, इसको इससे प्लस कर दो सी से सी कट जाएगा बचेगा ए। तो देखो वापस हम लोग भाई ये तो वहीं पे आ गए यार, ये तो वापस वहीं पे आ गए, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, ठीक है, कोई बात नहीं, वापस आ गए, कोई बात नहीं। चलो माइनस का ए प्लस का, तो यहां पे क्या आ गया जीरो। लो भाई एक काम तो बन गया मेरा, मतलब R2 के अंदर करने पे ऑपरेशन चेंज नहीं आया, लेकिन जब मैंने R3 के अंदर ऑपरेशन किया तो चेंज आ गया। अच्छा मुझे अब क्लियर दिखाई दे रहा है, क्या मैं R3 में से 2 कॉमन ले सकता हूं? हाँ कि ना? अरे इसमें से भी ले सकते हो, इसमें से भी ले सकते हो, इसमें से भी ले सकते हो, और साथ ही साथ B भी कॉमन ले सकते हो। तो बस लिखो टेकिंग कॉमन, टेकिंग कॉमन, ठीक है, क्या लिखोगे? अरे जल्दी बोलो, टेकिंग कॉमन क्या लिखोगे? 2 या 2b, जल्दी बोलो, टेकिंग कॉमन 2 या 2b। अरे जब पूरा का पूरा कंटेंट आ रहा तो 2b लो ना, taking common 2b from R3, ठीक है, 2b ले लो भाई। जब 2b लोगे तो बनेगा क्या ये, जल्दी बता दो, a तो रहेगा ही, 2 आगे आ ही जाएगा, और जब b भी लिया तो b into b, b square बन जाएगा और साथ में c, ठीक है। तो चलो बन गया ये a c a plus c a plus b b a, और यहां 1 1 1 और 0, 1 1 1 और 0। अच्छा अब यहां तक पहुंच गए। अब एक काम करते हैं बच्चों, याद करो 1 1 1 की लाइन दिख गई, अगर ये दो जीरो हो जाए तो मजा सा आ जाए, हाँ कि ना, तो बस इसको जीरो बना दो बस, तो यानी सी टू के अंदर ऑपरेशन कर दो, C two minus C one, तो two A B square C, A C A plus C, A plus B, B A, sorry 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 एक मिनट मैं गड़बड़ कर रहा हूँ, C two minus C one करना है ना, तो भाई C two minus C one, C में से ए गया, सी माइनस ए, बी में से ये गया तो कितना बचेगा, माइनस का ए, ठीक है, और ये वन में से वन गया, क्या बनेगा, जीरो, और यहाँ पे क्या आएगा, जीरो आ गया। सॉल्व कर देना, आंसर तुम्हारे सामने, सॉल्व कर जब करोगे सब कुछ कट पिटा के सॉल्व होके तुम्हारे पास यही आंसर बनेगा, ठीक है। डिटर्मिनेंट निकालना है बस, चलो फटाफट सॉल्व कर दो, फटाफट इसको सॉल्व भी कर दो, ठीक है। डिटर्मिनेंट निकालना सभी को आता है। चलो इसके बाद क्वेश्चन नंबर सात आपने कर लिया होगा, आठ आपने कर लिया होगा, नौ भी आपने कर लिया होगा, दस भी कर लिया होगा, ग्यारह मैंने करा दिया है, ठीक है, बारह मैंने हिंट दे दिया था करने के लिए, तेरहवां आप कर सकते हो, बहुत ईजी है, ठीक है। हाँ ये करना है, फोर्टीन, फोर्टीन करते हैं, ठीक है, फोर्टीन करते हैं। फोर्टीन में भी ज़्यादा कोई टफ नहीं है, बहुत ईजी सा है, ठीक है। तो वीडियो पॉज करके नोट कर लिया होगा ना, फोर्टीन करते हैं। चलो अब किसकी बारी है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। आज ये खत्म है आपका चैप्टर, टेंशन मत लो। हम्म क्वेश्चन नंबर फोर्टीन लिखा है one two three one plus P three plus two P six plus three P one plus P plus Q four plus three P plus two Q और ten plus six P plus three Q proof करो वन के बराबर। अरे नकली क्वेश्चन है यार, पहली लाइन में ही समझ आ गया था क्वेश्चन तो। अरे यहाँ पे देखो भाई, वन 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 की अगर लाइन होती, खुद सोचो, अगर ये लाइन वन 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 की होती तो आप इसको भी जीरो बना लेते, इसको भी जीरो बना देते, लेकिन टू और थ्री है तो क्या जीरो नहीं बना पाएंगे? अरे बना पाएंगे, लेकिन इसका एक प्रोसेस होगा। एलिमेंट्री ऑपरेशन याद करो लेफ्ट हैंड साइड में, हाँ जी, आर, आर ये are to के अंदर ऑपरेशन करो, कैसे? अरे भाई are to कितना है, टू माइनस आर वन, क्या जीरो बन पाएगा? नहीं। लेकिन अगर मैं आर वन को टू से मल्टीप्लाई कर दूं तो देखो दो में से दो गया, जीरो बनेगा कि नहीं बनेगा? वही सेम केस आर थ्री में, R three minus R one, लेकिन तीन में से एक जाएगा तो दो आएगा, लेकिन अगर मैं आर थ्री को तीन से मल्टीप्लाई कर दूं तो जीरो बनेगा कि नहीं बनेगा? अरे डेफिनेटली बनेगा। तो बस बात खत्म यार, गेम शुरू करो। हाँ ये तो ऐसे का ऐसे ही रह जाएगा, ठीक है, तो बस R two minus two R one, दो में से दो गया जीरो, लेकिन अब are to कितना है, थ्री प्लस टू पी, ठीक है, माइनस टू आर वन, तो माइनस का टू और टू पी, तो क्या बनेगा, दो में से तीन में से दो गया एक और दो पी में दो पी, तो बस भाई कितना बच गया यहाँ पे एक, ठीक है। चलो नेक्स्ट, हाँ भाई ये कितना है R two, four plus three P plus two Q minus two R one, तो माइनस का टू आर वन, तो ये कितना बन गया two two P two Q, चार में से दो गया दो, तीन में से पी, और ये तो दो क्यू में से दो कट गया, तो बस कितना बचा टू प्लस में पी। ये सही किया है ना मैंने, हाँ ठीक है। अच्छा अगला क्या है, R three minus three R one, तो भाई ये तो जीरो बनेगा ही, ये तो आपको पता चल चुका है, ठीक है। अब चलो इसको सॉल्व करते हैं। हाँ जी, सिक्स प्लस में three P minus three R one, तो माइनस का थ्री माइनस का थ्री पी, थ्री पी से थ्री पी कट गया, छह में से तीन गया तीन, काम खत्म, ठीक है। अच्छा अगला, हाँ भाई अब क्या है, आर थ्री टेन प्लस में six P plus three Q और minus three three P three Q, three Q से थ्री क्यू कट गया, दस में तीन गया सात, छह पी में से गया तो तीन पी, तो कितना आ गया सात प्लस में तीन पी। लो भाई यहां तक का भी काम हो गया, लो जी गेम ओवर। क्या यहां से मुझे कुछ भी बताने की जरूरत है? जल्दी बोल दो, कुछ भी बताने की जरूरत है? बस खेल खत्म। यहां से अब आप लोग एक्सपेंड करना, एक्सपेंड करोगे अपने आप सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। चलिए एक्सपेंड कीजिए, लेकिन एक मिनट बच्चों, यहां से आप सॉल्व करोगे तो सेवन प्लस में थ्री पी और सिक्स, एक्सपेंड करना वन, ये seven plus three P minus का सिक्स माइनस का थ्री पी, हाँ आ तो गया, कट गया, वन वन वन, आंसर आ गया, ठीक है, हो गया। इसके बाद, इसके बाद आता है क्वेश्चन नंबर क्या भाई, हम्म क्वेश्चन नंबर आता है पंद्रह, पंद्रह कराता हूँ मैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह। असल में तो बच्चों क्वेश्चन नंबर पंद्रह भी बहुत आसान है, ठीक है, लेकिन बस आपको याद दिलाना है आपका बचपन, और क्या, जो आपने इलेवेंथ क्लास में अपने बचपना बिताया ना, उसको याद दिलाते हैं। चलो एक नंबर निहायती नकली क्वेश्चन है ये, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, ठीक है।
Sine alpha cos alpha cos alpha plus delta, ये करवा दिया क्या मैंने, करवा दिया क्या मैंने ये? यार मुझे तो याद भी नहीं है यार मैंने करवाया कि नहीं करवाया। हम्म, चलो, sine beta sine gamma cos beta cos gamma cos beta plus delta और ये कॉस गामा प्लस डेल्टा बराबर जीरो के प्रूफ करना है। निहायती नकली क्वेश्चन ये भी। चलो शुरू करते हैं। हाँ जी शुरू करते हैं पहले इसको, ठीक है। लेफ्ट हैंड साइड लीजिए, ओपन कीजिए, sine alpha sine beta sine gamma cos alpha cos beta cos gamma, open करो। हाँ भाई कॉस ए प्लस बी का फॉर्मूला क्या होता है? Cos A cos B minus sine A sine B, यही होता है। फिर से कॉस ए प्लस बी का, हाँ जी cos A cos B sine A, sine A sine B, ठीक है। इसमें भी हाँ बोलो भाई, cos A cos B minus sine A sine B, ठीक है। अब देखो मैंने क्या बताया था, कोई भी एक रो कोई भी एक कॉलम अगर माइनस प्लस वाले कंटेंट में है तो उसे सेपरेट कर सकते हैं, कर दो। Sine alpha sine beta sine gamma cos alpha cos beta cos gamma, और भाई ये cos alpha cos delta cos beta cos delta cos gamma cos delta minus इसी तरीके से sine alpha sine beta sine gamma, उसके बाद cos alpha cos beta cos gamma, ठीक है। अब ये मत कहना इसका माइनस कहाँ गया, मैंने बाहर ला दिया, ठीक है। तो साइन अल्फा साइन डेल्टा, ठीक है, साइन बीटा साइन डेल्टा और साइन गामा साइन डेल्टा, ठीक है। बस बात खत्म। यहां से कॉमन क्या आ रहा है, यहां से, यहां से कॉमन आ रहा है कॉस डेल्टा, ठीक है। फिर आएगा sine alpha sine beta sine gamma cos alpha cos beta cos gamma cos alpha cos beta cos gamma minus, यहां से साइन डेल्टा कॉमन आ रहा है, क्या बन गया sine alpha sine beta sine gamma cos alpha cos beta cos gamma sine alpha sine beta sine gamma. बात खत्म यार, हो गया क्वेश्चन। हाँ भाई, यहाँ पे C C two C three identical है, C two and C three identical, ठीक है। और यहाँ पे कौन है, सी वन और C three, C one and C three identical है, तो बस बात खत्म। तो जब ये आइडेंटिकल है तो कॉस डेल्टा इंटू में zero minus sine delta into में जीरो और सारा का सारा कंटेंट जीरो। क्या यही प्रूफ करना था? तो बस इतना सा काम करना है, बस आपको कंटेंट क्लियर होना चाहिए। उसके बाद तो आप बताइए कि भाई नकली से क्वेश्चन है ये, एक फॉर्मूला अप्लाई करना है और उसके बाद तो आप बात तो हुई, ठीक है। खींचो इसको फटाफट खींचो, अब ऐसे कुछ बचा नहीं, कुछ बचा नहीं अब। चलो तो बच्चों इसी के साथ आप लोगों का ये चैप्टर खत्म होता है, ठीक है। अब रह जाता है आपका 4.3, अब क्या रह जाता है आपका 4.3, तो वो भी देख लो, लगे हाथ 5 मिनट का है, वो भी ज़्यादा बड़ा नहीं है, वो भी ज़्यादा बड़ा नहीं है। देखो कराता हूं मैं आपको 4.3। देखो हाँ जी, तो बच्चों अब आपको मैं जो सिखाने जा रहा हूं वो क्या सिखाने जा रहा हूं जरा ध्यान से देखिएगा आप। आपको जो मैं सिखाने जा रहा हूं वो क्या सिखाने जा रहा हूं जरा ध्यान से देखिए। हाँ जी बच्चों, ठीक है, ये सारे क्वेश्चंस हैं, कवर कर लेंगे हम। हाँ जी, तो 4.3 कराने जा रहा हूं जिसमें आपका टॉपिक है area of triangle. Area of triangle. जैसे बच्चों मान लीजिए आपके पास ये ट्रायंगल है, इसका पॉइंट दिया हुआ है आपको A1 B1 A2 B2 और इसका पॉइंट दिया हुआ है A3 B3, ठीक है। और आपसे कहा गया कि भाई डिटर्मिनेंट मैट्रिक्स का यूज करके इसका एरिया निकालिए। क्या निकालिए? इसका एरिया निकालिए। तो पता है कुछ नहीं करना आपको, आपको डिटर्मिनेंट निकालने का तरीका बता देता हूं मैं। डिटर्मिनेंट निकालने का तरीका बच्चों A1 A2 A3, A1 A2 A3 ऐसा लगा दिया, B1 B2 B3 ये लगा दिया। अब तीसरे कॉलम के लिए तो है ही नहीं, तो वहां पे लगाएंगे 1 1 1। क्या लगाएंगे? 1 1 1। बस इतना सा लगाना है, पुट करना, सॉल्व करना है। जैसे एक क्वेश्चन लेते हैं, जैसे इसका क्वेश्चन था 1 0 सिक्स जीरो और ये फोर थ्री, ये दिया हुआ है। कह रहे डिटर्मिनेंट निकालो, ठीक है जी निकाल लेंगे। हाँ भाई A one one, A two six, A three चार, B one zero, B two zero, B three तीन, एक एक एक। क्या मेरे बच्चे इसको सॉल्व नहीं कर पाएंगे? अरे डिटर्मिनेंट ही तो निकालना है, तो वन डायरेक्ट सॉल्व कर दूं, जीरो थ्री माइनस का थ्री, जीरो वाली पार्टी तो सारी जीरो होगी, प्लस का वन, ये आ गया चार तिया छः तिया अठारह और ये आ गया जीरो, तो आंसर कितना आया माइनस का थ्री प्लस का अठारह, आंसर आ गया पंद्रह। इतना सिंपल सा काम करना है, ठीक है। चलो और देखो, और देखो, तो इसका फर्स्ट पार्ट तो आप आराम से कर लोगे, सेकंड पार्ट बताता हूँ। अच्छा हाँ एक बात और बता देता हूँ, एक बात और बता देता हूँ, इसके बाहर ना ऐसे मोड लगाए रखना, इसके बाहर ऐसे मोड लगाए रखना। कभी कभी पता क्या होता है, कभी कभी ना जैसे अब ये अठारह आ रहा है ना, अठारह अठारह, कभी कभी ये ऐसे होगा, ये प्लस का तीन होता है, ये माइनस का अठारह, तो भाई वैल्यू तो माइनस का पंद्रह आ जाएगी, तो माइनस का पंद्रह क्या कभी एरिया हो सकता है? नहीं हो सकता। तो इसीलिए ऐसी सिचुएशन में हम इसमें मोड लेके चलते हैं, ताकि अगर माइनस का पंद्रह आ जाए तो बाहर निकल के क्या हो जाए, प्लस का, ठीक है। तो मोड लगाए रखना जब तक आंसर प्लस में ना आ जाए, ठीक है ना। चलो तो ये आ गया आपका 4.3 का फर्स्ट क्वेश्चन, और ये है आपका 4.3 का कौन सा क्वेश्चन है भाई, ये है सेकंड क्वेश्चन। ये अच्छा क्वेश्चन है, ये करा देता हूं मैं आपको। भाई लिखा हुआ है ए पॉइंट है A comma B plus C, और बी पॉइंट है आपका B comma C plus A, और सी पॉइंट है आपका C comma A plus B. कह रहा है आर कोलिनियर, कह रहा है ये कोलिनियर है, प्रूव करो कि भाई ये तीनों पॉइंट आपस में क्या है, कोलिनियर है। तो मुझे नहीं लगता भाई वो कोई खतरनाक काम है, ये तो बहुत सिंपल सा काम है भाई, ठीक है। कैसे करेंगे देखो, कैसे करेंगे। सबसे पहले भाई आपको टेंथ क्लास से ही ये सिखाया जा रहा है कि अगर एरिया वाला फॉर्मूला आपको यूज करना है कोलिनियर में, एरिया वाला फॉर्मूला आपको कोलिनियर में यूज करना है तो कर सकते हो, बस आंसर क्या होगा, जीरो। क्यों? क्योंकि बच्चों देखो ट्रायंगल के अंदर कोई ना कोई एरिया होता है, लेकिन कोलिनियर जो होते हैं पॉइंट्स वो एक लाइन बनाते हैं, बस वो क्या बनाते हैं, लाइन, और लाइन का एरिया क्या होता है, जीरो। तो बस सिंपल इसको हम एरिया की तरह फॉर्म कर लेंगे, A B C, B plus C, C plus A, A plus B, one one one. और बच्चों किसी भी तीन कोलिनियर पॉइंट का जो एरिया होता है वो क्या होता है, जीरो होता है। तो बस बात खत्म। अरे मेरे प्यारे बच्चों वन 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 की कहानी दिख गई है ना आपको, बस बात खत्म। Are to में ऑपरेशन डालेंगे, R one two minus R one, R three के अंदर operation R three minus R one, बस कर दो काम यार। हाँ जी, A B plus C one, B minus A हाँ भाई C plus A minus B minus C cut गया, ए माइनस बी आ गया, वन में से वन गया जीरो। अगला सी माइनस ए, अगला A plus B minus B minus C, B से बी कट गया, ए माइनस सी आ गया, वन से वन गया जीरो। क्या एक्सपेंड नहीं कर पाओगे? आपको तो पता ही है, जीरो जीरो बन गया, खत्म कहानी, बस वन। भाई ये हुआ, ये हुआ, आप डायरेक्ट आप पीछे से कर दो ना, क्या दिक्कत है। इसको ऐसे करेंगे तो क्या बन जाएगा ये B minus A, A minus C, इसको इससे करेंगे माइनस का C minus A, A minus B, ठीक है, सॉल्व कर दो, खत्म। A B, A B minus B C minus A square minus A C, खत्म कहानी। फिर यहां से हाँ भाई माइनस है, A C minus B C minus A square plus A B, solve करो, A B minus B C minus A square minus A C minus A C, ठीक है, और ये क्या बन गया minus A C plus B C plus A square minus A B. जो कटे काटो, जो नहीं कटे छोड़ो। हाँ भाई क्या कटा, बी सी से बी सी कटा, ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कटा, ए बी से ए बी कटा, तो भाई ए सी से ए सी भी कटना चाहिए था यार, ए सी से ए सी, अच्छा माइनस माइनस ये प्लस होगा ना, ठीक है यहाँ प्लस होगा ना, ए सी से ए सी कटा, जीरो आ गया। तो इसका मतलब क्या है कि अगर इसका डिटर्मिनेंट जीरो आ गया है, अगर इसका डिटर्मिनेंट जीरो आ गया है तो इसका मतलब ये हुआ कि ये ए बी और सी तीनों पॉइंट कैसे हैं, कोलिनियर है, सिंपल, खत्म कहानी। तो इतना सिंपल सा क्वेश्चन था ये, ठीक है, नोट करो इसे, नोट करो, ठीक है। इसी तरह क्वेश्चन नंबर थ्री है बच्चों, इसमें के की वैल्यू फाइंड करनी है, सेम केस है, ठीक है। ये चलो एक करा देता हूं मैं, एक क्वेश्चन करा देता हूं, नोट कर लिया ना ये वीडियो पॉज करके। चलो एक क्वेश्चन करा देता हूं के वाला, फिर खत्म ही हो जाएगा ये, ठीक है, ठीक है। जैसे एक क्वेश्चन दिया हुआ है, मैं तो कराता हूं आपको, आपको ना पॉइंट दिया हुआ है, आपको ये पॉइंट दिया हुआ है, हाँ भाई पॉइंट दिया हुआ है के कॉमा जीरो फोर जीरो और जीरो टू, कह रहा है एरिया, और, और साथ में क्या बताया हुआ है, और बताया हुआ है, हाँ जी, कह रहा है इसका एरिया निकालो, find the value of K if the area of triangle is four square unit. अच्छा इसका एरिया पहले से ही दिया हुआ है, एरिया पहले से दिया हुआ है फोर स्क्वायर यूनिट, ठीक है। चलो भाई सिंपल है फिर तो, के फोर जीरो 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 टू और वन वन वन, और साथ में इक्वल टू किसके दिया हुआ है, फोर के। सिंपल ओपन करो के, हाँ भाई zero minus two minus zero Four minus zero plus one. हाँ भाई, अरे डिटर्मिनेंट निकाल रहा हूँ, कहीं घबरा जाओ क्या कर रहे हैं सर, ये बहुत सिंपल है। माइनस का टू के, ये तो पूरा जीरो ही हो जाएगा, ये आठ आएगा, चार माइनस का टू के प्लस का आठ, वहां जाके क्या हो जाएगा माइनस का आठ, माइनस का टू के, हाँ भाई क्या बनाइए माइनस का फोर, माइनस से माइनस कटा, टू से टू कटा, के की वैल्यू कितनी आ गई टू, तो बस के की वैल्यू कितनी है टू है, सिंपल। तो इस तरीके से सॉल्व करना है आपको, कोई दिक्कत? तो ऐसे के की वैल्यू निकालनी है। थर्ड क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट है, थर्ड क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट है ये, ठीक है। तो ये कराया मैंने आपको। तो इसी के साथ आपका 4.3 भी ओवर होता है और आपका चैप्टर हो गया बच्चों ये खत्म। अब हम लोग ये क्या करेंगे, हम लोग इसके भाई सेकंड चैप्टर करेंगे और मैं बीच बीच में बच्चों इसके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी ले लेकर आऊंगा और वो भी करेंगे, ठीक है। तो आपको मैंने सारे कंटेंट कवर करा दिए हैं एनसीईआरटी के, कुछ इक्का दुक्का क्वेश्चन जो है वो बीच बीच में करवाता रहूंगा, आप उसके लिए बेधड़क रहिए, ठीक है। मैं बोल दूंगा कि हाँ भाई आज जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज है, तो उस दिन आपको ये करना है, ठीक है। तो चलिए आज ये क्लास ओवर हुई, चैप्टर खत्म हुआ, तो इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।